पैनिक अटेक कनवर्टिंग इंटू एंग्जैटी प्रॉब्लेम और एंग्जैटी निरोसिस इसके बारे मैं आज बाचीद कर दे केस्टिडी आपको बताता हूँ एक 17 साल का योग अभी मेरे पास में आया उसको पिछले 3-4 साल से पैनिक अटेक आ रहे हैं और पैनिक अटेक जब आते रहे हैं तो एकदम बहुत ही घबराट अचानक शुरू हो जाना घबराट सीने में धड़कन धग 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 कर रहा है इतनी घबराट कि उसको लगता कि अब में मर जाओंगा बेचे नहीं फिर एक जगह नहीं बैठना इधर से उधर उधर से उधर जाना इतनी घबराट कि उसको लगता कि अभी में कहां भाग जाओं या फिर वह उसको बहुत पानी पियेंगा कुछ तो भी खालेंगा या फिर घर के तरफ मतलब भाग के निक नातर हो जाना है दो टीनरी चार्ज मिनिट चलता था और बढ़ी दीरए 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 आदे गंटे में कम होता था मटव और अभी किया हो ना चंता लगना के भी क्या होंगा कैसा होना इस सब्सके लिए उसने टैबलेट लिया मगर टैबलेट से भी temporary बहुत फाइदा हो रहा है और वो फाइदा होके फिर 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 और टैबलेट लेता फिर हो गया कि उसको आदत लगने टैबलेट फिर उसने आदत छोड़ने के लिए और कोशिश किया फिर भी तकलीफ हो रही है और ऐसा चल रहा है अभी उसको टैबलेट शोड़ने की है टैबलेट से भी पूरा फायदा नहीं हो रहा है जितना चाहिए उतना और फिर अभी सोचता है कि अभी करू क्या क्योंकि उसको धन्दे पाने में उसका एफिक्ट होता है मतलब उसका बिजने से उसके उपर जाता नहीं हो शादी के लिए ना बोल रहा है क्योंकि शादी के बाद में ऐसा हो गया तो क्या करेंगे प्रोड़क्टिविटी कम है घर में भी काम नहीं करना ज्यादा बहर जाने का नहीं घर में बैठे रहना ऐसा होते रहता है और फिर घर के लोग बोलते कि बाकी तो सब ठीक है अच्छा तो है काम नहीं करता आलसी बन गया ऐसा उसको ताने मारेंगे फिर उससे और वो डाउन हो जाएंगा ऐसा चल रहा है उसका उसको मैंने बोला कि देखो आपको दो तरह का हिलाज अभी मैं सजेस्ट कर रहा हूँ यह जो आप दवा ही ले रहे हो इतनी काम की नहीं है उतना काम नहीं कर रहे है अपने को सव ड़का फायदा हो जाएंगा ऐसे मैं आपको दबा दूँगा और नमबर दो आपको NLP Hypnosis करना पढ़ेंगा Neuro Linguistic Programming with Hypnosis ऐसा करना पढ़ेंगा और काउंसिलिंग करेंगे हम आपका यह दोनों आप करेंगे तो आपको फायदा हो जाएंगा ऐसा उसको मैंने बताया और उसको काउंसिलिंग के बारे में बताया सबकॉंशेस मैं में कुछ तो भी हुआ जाके बढ़ गया हो उसका विश्वास बढ़ गया बिलीफ हो गया सबकॉंशेस माइंड का माइंड का कि उसके उपर और वो उसका उसका तकलिप चले हो गया तो ले वो देखना बढ़ेंगा और उसको मैंने विश्वास का जो तो अब है कि मैंने में अब कि आपको समझेजा कि अब अब जब मुज़े देएंगे उसे मालूं पर जाएंका कि अब कितंहा फायदा हो Хот up एक यह है कि मैंने उसको बोला कि देखो आपके अतीत में कि क्या हुआ, कहां से यह शुरू हो गया, कहां आपको धक्का बढ़े गया, किसने आपके उपर डॉमिनेशन किया, किसने आपके उपर कोई अग्रेशन करके बताया, मारा, ठोका, चिलाया, चीखा, जो भी है, क्या ऐसा हुआ कि आपको दहशत बढ़े गये, कॉंसेंसी न्यूज आ गए, कि जिसके वज़े आपको लगा कि अभी मैं मरने वाला हूँ, क्या ऐसा हो रहा है कि आपको फ्यूचर की चिंता लग रही है, कि फ्यूचर में ऐसा हो जाएंगा, फ्यूचर उसने मुसे बता है, काउंसिलिंग के जर्मेन, तो मालूम बढ़ा है कि उसके पिताजी जो थे, बहुत ही शॉट टेमपर थे, चिलाते थे, चिकते थे, छुड़ चुड़ बात के उपर, और बच्चा जब था हो, चार साल का, पास साल का, मस्त खेलता था, कुटता था, मगर हर बार उसके पिताजी घर पे आ गए, घर पे आने के बाद में एकदम समशान शानता था, यह आदमी घर पे आया है, उसका पिताजी, कि बस सब लोग शानत हो जाएं, कोई बोलेंगा ने, क्योंकि वो कब चिलाएंगे, कब चिखेंगे, और कब मारेंगे, कुछ बरहसा नहीं था, और जब एक बार वो न्यूस पेपर पढ़ रहा था, तो उसने न्यूस पेपर में ऐसी एक खबर आई थी, अकबार में, कि पिताजी ने बच्चे को मारा और उसका बृत्ती हो गए, और वो खबर देखते हैं, जब उसने पढ़ा, तो उसको लगा कि अपनी पिताजी अप इनको मारते थे, मार रहे हैं, और अपना भी अपन खलास हो जाएंगे, मर जाएंगे, और वो जो दिमाग में बढ़ गया है, वहां से उसका एक चलो हो गए, उसका पूरा पास सुनने के बाद में उसको काफी काउंसिलिंग किया, बता है कि पास वो पास अभी भी आप जी फिगर, तो ऐसा कोई आदमी आगे तो आप डरते हो, आपको लगता कि भी वो मारेगा, मिर को ठोकेगा, तो ये पास आपने लाके रखा है फ्यूचर में और वहां से आपको लग रहा है डर, अभी क्या होने वाला है, अभी तो कुछ होने वाला नहीं, अभी तो कुछ नह अभी तो बहुत बढ़ा हो, अभी कोई पिताजी मार नहीं रहे, अभी तो कोई मेरी मुर्टी होने वाली है नहीं, यह इसको आप प्रेजेंट हो सकते क्या, यह जब मैंने काउंसिलिंग में सेशन में उसको बता दिया, दिरे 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 उसका एंग्जाइटी कम हो गई दबा भी कम हो गई और वो अच्छा जीवन जेना चलू किया, काफी लोगों को ऐसे प्राब्लेम है, जरूर आप लोगों को शेर करो, चारह सा लोगों को शेर करो ताकि लोगों को यह बिमारी से मुक्ति हो जाएंगी, उत्पात नक्षमता उनकी बढ़ जाएंगे और जरूर ऑसरा के लोगों को यह solic garam dalानि मुक्ति हो जिए ओगों को शेर को शेर कपानी जाएंगे बिमारी से जाएंगे बिलत व़og抗ों को खव yolघार आप बिलता है दनकी को शेम् voudएंगे वारों कभों को शेर करों को ओन्यदना अजोर एसे लिए द 연तीकित्स है, इसा र॓